हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और अब हम फण्ड वहाव विवरण के बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ को सॉल्व करेंगे और इनमें से आपको एग्जाम में 100% कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा। तो आइए समझते हैं और इनको सॉल्व करते हैं और आपसे भी सॉल्व कराते हैं। कोशिश कीजिए कि आप इनको आ, कितना सॉल्व कर पाते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपके कितने सही हुए। तो पहला क्वेश्चन है कि व्यापारिक विनियोग का विक्रय दर्शाता है। चार ऑप्शन है इसके, चालू संपत्ति में परिवर्तन के लिए और फंड का आगमन के लिए, फंड का प्रयोग और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो फंड का आगमन है। ओके, ये जो ऑप्शन है सी वाला, ये करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि अर्जित शुद्ध लाभ प्लस गैर मौद्रिक व्यय या हानि बराबर है, किससे, किसके बराबर है? चार ऑप्शन इसके भी हैं, ऑपरेशन से फंड और अंशों का निर्गमन, फंड का प्रयोग और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हम लोग लगाएंगे, इसका है ऑपरेशन से फंड, यानी ए जो ऑप्शन है उसका ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि ख्याति का क्रय ऋण पत्रों के निर्गमन से होगा। ख्याति का क्रय ऋण पत्रों के निर्गमन से होगा। फंड का प्रयोग पहला ऑप्शन, जी नहीं। फंड का आगमन, जी नहीं। फंड में कोई परिवर्तन नहीं, हाँ यही होगा, क्योंकि ख्याति क्या है, एक ऐसी संपत्ति है जो जो कोई मूर्त नहीं है। ओके, और उपयुक्त में से कोई नहीं, ये भी नहीं होगा, तो सी वाला जो ऑप्शन है यही सही है। अगला, निम्न में से कौन से चालू पूंजी में से चुकता नहीं किए जाते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार पूछा हुआ है। तो निम्न में से कौन से चालू पूंजी में से चुकता नहीं किए जाते हैं? क्या क्या चुकता नहीं किया जाता है? मजदूरी का भुगतान भाई किया जाता है, लेनदारों को किया जाता है, ऋण पत्रों का शोधन नहीं किया जा सकता, कभी नहीं किया जा सकता है, और सामग्री का क्रय ये किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? सी, क्योंकि ये क्या पूछ रहा था, निम्न में से कौन चालू पूंजी में से चुकता नहीं किए जाते हैं, तो ऋण पत्रों का शोधन। ओके, तो ये प्रश्न। अगला क्वेश्चन, स्थायी संपत्ति में वृद्धि क्रय के कारण होगी। ये किसके कारण होगी? फंड का आगमन और फंड का प्रयोग और कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं, स्थायी संपत्ति में वृद्धि क्रय के कारण होगी, यानी increase in fixed asset due to purchase is fund का प्रयोग। ये ऑप्शन आपका कैसा है? करेक्ट है, बी वाला जो आंसर है वो ठीक है। वर्ष के अंत में स्कंद का परिणाम क्या होता है? फंड का प्रयोग, फंड के स्रोत, फंड में कोई परिवर्तन नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा फंड के स्रोत, ये ऑप्शन इसका सही होगा और इसको कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं और अगले क्वेश्चन में सॉल्व करना है। क्या है सॉल्व करने के लिए? चालू पूंजी, चालू पूंजी का क्रियाशील प्रयोग निम्न में से कौन सा होगा? ये जो क्वेश्चन है अच्छा क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिएगा। और आ, कह रहा है चालू पूंजी का क्रियाशील प्रयोग निम्न निम्न में से कौन सा होगा? ए पॉइंट पे दे रहा है ख्याति अपलिखित, बी में दे रहा है स्थायी संपत्तियों का विक्रय हानि पर, और तीसरा शुद्ध हानि संचालन से, और जो चौथा है वो है अंश लाभांश की घोषणा। तो यहाँ पर शुद्ध हानि संचालन से ये ऑप्शन ठीक है, यानी सी वाला ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा गैर चालू दायित्व, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये बहुत पूछा जाता है। देखो करंट लाइबिलिटी और करंट असेट्स के लिए तो आना ही आना चाहिए आप लोगों को। तो यहाँ पर आ, जो ऑप्शन है दिए हुए कौन सा है? पहला है बंधक ऋण, दूसरा है बैंक का अधिकर्ष, तीसरा है अदत्त मजदूरी और है देय बिल। तो इसका सही और करेक्ट जो आंसर है वो हम लोगों को छांट के रखना है। कौन सा है? देखिए बंधक ऋण, ये वाला होगा। ओके, ये क्यों होगा? क्योंकि बंधक ऋण जो होता है वो करंट नहीं होता है, ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है, तो ऑप्शन यही ठीक है। अगला है मशीन पर ह्रास है क्या? कोष का प्रयोग, कोष का स्रोत, कोष कोई प्रभाव नहीं, और डी में है कोई नहीं। तो इनमें से मशीन पर जो ह्रास है वो कौन सा है? कोष का स्रोत, ये वाला ऑप्शन बी ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसके द्वारा कार्यशील पूंजी में वृद्धि होगी? किसके द्वारा होगी? तो यहाँ पर आ, समझते हैं। पहला है देनदारों को नगद भुगतान, और बी है लेनदारों को चेक द्वारा भुगतान, ठीक है, और ख्याति का अपलेखन। अगला रोकड़ हेतु पुरानी मशीन का विक्रय। क्या कह रहा है? निम्नलिखित में किसके द्वारा कार्यशील पूंजी में वृद्धि होगी? तो भैया कार्यशील पूंजी में वृद्धि के लिए क्या है कि रोकड़ का आगमन होना चाहिए। तो यहाँ से रोकड़ हेतु पुरानी मशीन का जो विक्रय है उससे हमारी जो कार्यशील पूंजी है उसमें वृद्धि होगी, तो ऑप्शन डी ठीक होगा। अगला है निम्नलिखित में से किसके द्वारा कार्यशील पूंजी परिवर्तित नहीं होगी? निम्नलिखित में से किसके द्वारा कार्यशील पूंजी परिवर्तित नहीं होगी? चार ऑप्शन हैं आपके लिए। पहला है माल का नगद क्रय, दूसरा है मशीन का नगद क्रय, तीसरा है चेक द्वारा मशीन का क्रय, और डी नंबर पे है चेक द्वारा पुरानी मशीन का विक्रय। तो बताइए किसके द्वारा होगा?
तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपके लिए फिर से सेलेक्ट करना होगा, तो डी आंसर इसका ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन कोषों का स्रोत है? ठीक है, देखो भाई कोषों का स्रोत कौन सा है? वेतनों का भुगतान जी नहीं, ह्रास का अपलेखन जी नहीं, और संपत्तियों, स्थायी संपत्ति का विक्रय बिल्कुल ये हो सकता है, और लाभांश का भुगतान ये नहीं हो सकता है। देखो यहाँ पर ये, यहाँ पे भी पेमेंट जाएगा, यहाँ पर भी जाएगा और यहाँ पर भी जाएगा, लेकिन यहाँ से पेमेंट हमें और मिलेगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा? ये सी होगा। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ तक ये क्लियर। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कोषों का उपयोग है, यानी हम जो फंड हैं उनका यूज़ करें तो कहाँ पर इसका यूज़ माना जाएगा? पहला है हमारा लाभांश का भुगतान, दूसरा ख्याति का अपलेखन, तीसरा माल का नगद विक्रय, और डी नंबर पे है आयकर की वापसी। तो भाई कोषों का उपयोग यानी जो हमारे फंड्स हैं उनको यूटिलाइज करना है तो इससे डिविडेंड भुगतान वाला जो ऑप्शन है वो कैसा रहेगा? ठीक रहेगा। ठीक है, तो ये इसका एक करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन से गैर चालू संपत्ति है? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। ये देखिए चालू संपत्ति और चालू लाइबिलिटीज ये बहुत आता है। ठीक है, तो देखिए कौन कौन सी है इसमें। देखो चालू संपत्ति कहते किसके लिए हैं? उसके लिए कहते हैं चालू संपत्ति जो एक वर्ष के अंदर अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए वो हमारी चालू संपत्ति होगी, और जिसको एक वर्ष के अंदर हम कैश में कन्वर्ट ना कर सकें उसको हम चालू संपत्ति नहीं कह सकते हैं। तो ऐसा कौन सा है? देखो स्टॉक, उसको एक वर्ष के अंदर हम आ, कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी माना जाता है कि जो स्टॉक है वन ईयर के अंदर अंदर सॉल्व हो जाता है। पूर्वदत्त किराया ये तो हमने पहले से ही प्रीपेड किया, हमारी असेट्स हो गई। कैश ये तो लिक्विडिटी है ही, और ख्याति यही इसका करेक्ट आंसर होगा, इसको नहीं किया जा सकता। तो वो पूछ भी यही रहा था, ध्यान से अगर सुनेंगे तो निम्नलिखित में से कौन से गैर चालू संपत्ति हैं? तो ये चालू संपत्तियां स्टॉक भी चालू संपत्ति है, पूर्वदत्त किराया भी है और रोकड़ भी है, ख्याति नहीं है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो कौन सा होगा? ख्याति होगा। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध लाभ प्लस गैर नगद व्यय या हानि बराबर होता है, किससे होता है? चार ऑप्शन है हम लोगों के लिए। देखिए पहला है संचालन से कोष, ये हो गया। दूसरा है कोषों का प्रयोग, तीसरा है कोषों के स्रोत, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है? ए वाला है। ओके, ए वाला लगाइएगा, संचालन से कोष। अगला क्वेश्चन है, जब स्रोत पक्ष का प्रयोग प्रयोग पक्ष के योग से अधिक होता है तो प्रभाव होता है। भाई किस बात का प्रभाव होता है? इसके चार ऑप्शन हम लोगों के लिए मिले हुए हैं।
ए में लिखा हुआ है कार्यशील पूंजी में वृद्धि से, बिल्कुल होता है। ये आ, पिछले जो हमने वीडियो पढ़ाया पढ़ाया था न्यूमेरिकल का, उसमें हमने बताया था कार्यशील पूंजी में वृद्धि से जो योग है, प्रयोग पक्ष का योग है, अधिक होता है। दूसरा कार्यशील पूंजी में कमी, जी नहीं, ये बी वाला नहीं है। और सी वाला कार्यशील पूंजी में कोई परिवर्तन नहीं, गलत, ये भी नहीं है ऑप्शन इसका। और अगला है डी, इनमें से कोई नहीं, तो ये भी नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए वाला, ठीक है, कार्यशील पूंजी में वृद्धि। अगला है जब कोष प्रवाह विवरण बनाया जा रहा हो तो कर के लिए प्रावधान को मानना चाहिए। भाई कर के लिए प्रावधान यानी प्रोविजन फॉर टैक्स है ये, ठीक है, इसको क्या मानना चाहिए? पहला है चालू दायित्व, बिल्कुल नहीं मानना चाहिए, गलत हो गया। लाभ का नियोजन हो ही नहीं सकता है। चालू दायित्व अथवा लाभ का नियोजन ये सही है, करेक्ट आंसर है। और इनमें से कोई नहीं, ये भी गलत है, तो इसका सी सही है। अगला है कोष प्रवाह जो विवरण है, कोष प्रवाह विवरण में प्रस्तावित लाभांश को कैसे व्यवहृत करते हैं या लिखते हैं या किस तरह से हम उसको दर्शाते हैं, तो यहाँ पर चार ऑप्शन हैं। चालू दायित्व के रूप में, जी नहीं, चालू दायित्व के रूप में हम इसको नहीं दर्शाते हैं। और दूसरा है लाभ के नियोजन के रूप में, बिल्कुल यहाँ पर इसको दिखाते हैं, इसी तरह से दिखाते हैं लाभ के नियोजन के रूप में। उप, उप, उक्त ए या बी के रूप में, जी नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि ए वाला जब ख़त्म हो गया तो यहाँ पर ए का ऑप्शन आ रहा तो वो भी ख़त्म, और इनमें से कोई नहीं भी, तो ये सही करेक्ट आंसर इसका कौन सा है, बी है। तो ये हमारे जो क्वेश्चंस थे आपको कैसे लगे ज़रूर बताइएगा और अच्छे से इनको तैयार कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।